तो लास्ट क्लास में मैंने आपको demand कर्व बना के दिखाया था। Demand कर्व कैसे बनता था? Demand कर्व कैसे बनता था? ऐसे हवा में बना दियो, ऐसे बनता था, ऐसे बनता था demand कर्व। ठीक है, यहाँ पर क्या आती थी? क्वांटिटी, और यहाँ पर आती थी प्राइस। सही लिखा है कि ऑपोजिट लिख दिया? सही है। तो प्राइस अगर यहाँ पे सोचो फाइव रुपीज है, प्राइस अगर यहाँ पे टेन रुपीज है, तो फाइव रुपीज पे ज्यादा क्वांटिटी मिल गई, और अगर मैं टेन रुपीज का प्राइस करा तो क्वांटिटी क्या होगी हमारी, कम हो गई। तो इसको बोलते हैं demand कर्व। अगर हमने इस कर्व को बनाया किसको ऐसे, इसको क्या बोलते हैं? Demand curve. तो demand curve is a graphical presentation of demand schedule. तो इसको ग्राफ पे अगर आप बनाओगे तो इसको क्या बोलेंगे? Demand curve. और ये कहाँ से निकल के आता है? Demand स्केड्यूल से। स्केड्यूल बोले तो टेबल, और अगर इसी को आपने टेबल में डाल दिया तो demand स्केड्यूल, है ना? है स्केड्यूल बोलते हैं, शेड्यूल नहीं बोलते, स्केड्यूल बोलते हैं। It shows the inverse relationship. It shows the inverse relationship between the quantity demanded for a commodity and its price. तो ध्यान से देख लो वर्ड क्या लिखा हुआ है, inverse relationship between quantity demanded of a commodity with its price. अगर प्राइस के वजह से क्वांटिटी में चेंज आएगा तो उसको क्या बोलेंगे? Quantity demanded. बाकी जितने भी फैक्टर्स, जो चार फैक्टर्स है उनके वजह से अगर प्राइस में चेंज आ रहा है तो उसको सिर्फ क्या बोलेंगे? Change in quantity, change in demand, change in demand. ठीक है, क्वांटिटी वर्ड हम यूज नहीं करेंगे। तो quantity demanded is only used when there is change in the demand due to its price, keeping all other factors constant. बाकी फैक्टर्स में चेंज नहीं है, सिर्फ चेंज किसमें आया? प्राइस में। तो प्राइस की वजह से चेंज आया तो वर्ड आया क्वांटिटी डिमांडेड। चलो, तो दो तरीके के कर्व्स हो सकते हैं, एक होता, होता है इंडिविजुअल demand कर्व, एक होता है market demand curve. Individual demand curve कैसे बनता है भाई? सीधी सी बात है, अभी जैसे मैंने तुम्हें ये पढ़ाया था, इंडिविजुअल demand मैंने पढ़ाई थी, दो कंज्यूमर था, एक था कंज्यूमर ए, एक था कंज्यूमर बी। कंज्यूमर ए का मैंने demand कर्व बनाया तो वो इंडिविजुअल demand कर्व हो गया, बी का बनाया तो वो इंडिविजुअल demand हो गया। इन दोनों की demand को मैंने प्लस कर दिया, कितना आया? Three five seven nine eleven. अब अगर मैंने ये वाला demand कर्व बनाया तो इसको क्या बोलेंगे? मार्केट demand कर्व, बस और कुछ भी नहीं है। मतलब इसका बना रहा हूँ सिर्फ ए का तो इंडिविजुअल demand कर्व, बी का बना रहा हूँ तो इंडिविजुअल demand कर्व। मान के चलो मार्केट में सिर्फ अगर दो ही कस्टमर है, ए और बी, दोनों का इकट्ठा बना दिया एक ही ग्राफ के ऊपर, तो वो क्या हो जाएगा? Market demand curve. तो अगर मैंने इसका बनाया ना कर्व, उसको बोलेंगे मार्केट demand कर्व। ठीक है, चलो, तो स्लोप ऑफ demand कर्व, ये जो demand कर्व जो ऐसे नीचे स्लोप जो जा रही है, क्यों जा रही है? Because change आ रहा है प्राइस के अंदर, और चेंज किसके अंदर आ रहा है? क्वांटिटी के अंदर। अब एक बात बताओ, प्राइस क्या होता जा रहा है? धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है कि कम होता जा रहा है? प्राइस धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और जिसके वजह से हमारी जो demand होती जा रही है वो कम होती जा रही है। तो प्राइस अगर इंक्रीज हो रहा है तो क्वांटिटी डिमांडेड हमारी क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। प्राइस की वजह से कौन सा वर्ड आएगा, क्वांटिटी डिमांडेड। ठीक है, चलो तो basically what is the reason of slope of demand curve? It is because of the inverse relationship that exist with, अगर जैसे आया ना क्वेश्चन आया what what is the reason for the demand curve slope, कि ये ऐसे जो स्लोप है वो क्यों जा रही है, तो आप क्या रीजन क्या लिखोगे, it is due to the inverse relationship that exist between the quantity demanded and the price of a commodity. ठीक है, चलो अब यहाँ पर देखो, अब इसको लर्न करना है आपको law of demand, ये वाली डेफिनेशन आएगी, डिफाइन law of demand. तो law of demand states that that states the inverse relationship. क्या कौन सा रिलेशनशिप होता है, इनवर्स रिलेशनशिप, किसके बीच में, price and the quantity demanded keeping other factors constant. और अदर फैक्टर्स कांस्टेंट को क्या बोलते हैं, सेट्रस पेरिबस। क्या बोलते हैं, सेट्रस पेरिबस। तो this is the language of economics. Economics में अगर मैं बोलूं अदर फैक्टर्स कांस्टेंट को क्या बोलेंगे, सेट्रस पेरिबस। ठीक है, लिखना है लिखो, नहीं लिखना मत लिखो। अगर बाई चांस लिख के आए, अगर वो स्पेलिंग गलत लिख दी, नंबर कट जाएंगे, नहीं लिखा तो कोई बात नहीं, एक्स्ट्रा नंबर तो नहीं मिलने वाले। तो वैसे एक थोड़ा सा इंप्रेशन मैम पे डालने के लिए लिख सकते हो सेट्रस पेरिबस। इसका मतलब क्या होता है, inverse relationship between the price and the quantity demanded. और जब भी ये डेफिनेशन लिखोगे तो आप क्या करोगे, एक demand कर्व बना के दिखा देना फटाफट से। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स मार्क करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको चुपचाप से क्या करना है, ये सारे पॉइंट्स मार्क करने की जरूरत नहीं होती, आपको सिर्फ ऐसे लाइन बनाओगे, ऐसे लाइन बनाओगे स्केल से, और सीधे एक लाइन खींच दोगे स्केल से, बस आगे चलो। और यहाँ पे मार्किंग्स कर देना कि ये है हमारी क्वांटिटी और ये है हमारी प्राइस, बस वाई एक्सिस एक्स एक्सिस, बस इतना, जीरो, बाकी और कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब जो मैं पढ़ा रहा हूँ सिर्फ उस चीज के ऊपर फोकस करना, बुक में बहुत सारा लिखा हुआ है, हर चीज रेलिवेंट नहीं है कि उससे क्वेश्चन आएगा। ठीक है, अब बात करते हैं, बात करते हैं, हमने ये सब पढ़ा था, law of equi marginal utility, equi marginal utility two commodity case के अंदर law of equi marginal utility, हर एक रुपए पे मैं जो खर्चा जो कर रहा हूँ उसके बराबर की मुझे क्या चाहिए, सेटिस्फेक्शन चाहिए। Law of equi marginal utility नहीं पढ़ा था, है कटवा दिया ये reasons for law of demand, reasons for law of demand. अब देखो what are the reasons for law of demand. Sir ये जो law of demand जो है क्यों एग्जिस्ट करता है, सर क्या होता है law of demand, inverse relationship between price and the quantity demanded, क्यों होता है, reasons for law of demand. तो देखो सबसे पहला रीजन क्या है, law of diminishing marginal utility. जैसे जैसे हम किसी चीज को ज्यादा ज्यादा कंज्यूम करते जाते हैं वैसे वैसे उसकी सेटिस्फैक्शन क्या होती जाती है, कम होती जाती है। ठीक है, सब्सटीट्यूशन इफेक्ट क्या होता है अभी बताता हूँ, इनकम इफेक्ट, एडिशनल कस्टमर्स और डिफरेंट यूजेस। अब देखो एक एक करके पढ़ते हैं।
Let us now try to understand why does the law of demand operate. That is, why does a consumer buy more at a low price than at a higher price? तो बत-, हम आपको बताएंगे कि कंज्यूमर कम प्राइस के ऊपर ज्यादा क्यों परचेज करता है और ज्यादा प्राइस के ऊपर क्यों कम परचेज करता है। ठीक है, देखो law of diminishing marginal utility, DMU पहले पढ़ा था हमने फर्स्ट चैप्टर के अंदर, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के अंदर। Law of diminishing marginal utility states that as we consume more and more units of commodity, utility derived from each successive units goes on decreasing. Satisfaction कम होती जाती है, ये तो पढ़ा था। So demand for a commodity depends on its utility. Demand किसके ऊपर डिपेंड करती है? Demand किसके ऊपर डिपेंड करती है? सेटिस्फैक्शन के ऊपर। अगर हमें सेटिस्फैक्शन मिलती रहेगी जब तक मैं पैसा खर्च करूंगा, कितनी सेटिस्फैक्शन चाहिए? जितना मैं पैसा खर्च कर रहा हूँ उससे ज्यादा मुझे क्या चाहिए? सेटिस्फैक्शन। अगर मैंने जितनी मनी की स्पेंडिंग करी उससे ज्यादा मुझे सेटिस्फैक्शन मिली, मैं और परचेज करूंगा, मजा आता जाएगा। फिर एक टाइम क्या आ जाएगा कि मुझे सेटिस्फैक्शन कम मिल, मिल रही है as compare to the price, खर्चा जो मैं कर रहा हूँ वहां पे मुझे क्या हो जाना चाहिए? रुक जाना चाहिए। और बल्कि मेरे को कब रुक जाना चाहिए? When money is equals to किसका हो जाएगा? Utility, satisfaction. If the consumer gets more satisfaction he will pay more, उसको ज्यादा सेटिस्फैक्शन मिल रही है वो और खाएगा। As a result consumer will not be prepared to pay for the same price for additional unit of the commodity. As a result, consumer will not be prepared to pay the same price for additional unit of a commodity. Consumer will buy more units of the commodity only when the price falls. तो कंज्यूमर और कब यूटिलिटी कब परचेज करता रहेगा? जब तक, जब तक, जब तक उसकी जो सेटिस्फैक्शन है वो ग्रेटर है किससे? प्राइस से। ठीक है, ठीक है। तो as a result consumer will not be prepared to pay the same price for additional unit of a commodity. पहली यूनिट के लिए उसने जितना प्राइस पे करा, दूसरी यूनिट के लिए वो उतना प्राइस पे नहीं करेगा। क्यों भाई? उसको क्या चाहिए? एक बात बताओ, पहली यूनिट आपने खाई, ठीक है, फर्स्ट यूनिट आपने अगर कंज्यूम करी, आपको यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ तो यूटिलिटी की बात करता हूँ पहले, और यहाँ पर बात करता हूँ प्राइस। तो अगर पहली कमोडिटी खा के आपको सेटिस्फेक्शन मिली टेन की, और उस कमोडिटी का जो प्राइस था वो फाइव रुपीज का था, तो आप क्या करोगे? सेकंड भी लोगे। फिर सेटिस्फेक्शन मिली आपको आठ रुपए की, प्राइस तो अभी कांस्टेंट ही मान के चलेंगे पांच का था, कस्टमर और खाएगा। थर्ड वाले यूनिट पे गए, फिर सेटिस्फेक्शन मिली उसको सिक्स की, तो पांच रुपए का था, वो और कंज्यूम करेगा। अब फोर्थ की अगर मैं बात करूं तो उसको सेटिस्फेक्शन मिल रही है सिर्फ और सिर्फ मान लो थ्री की सेटिस्फेक्शन मिली। कितनी सेटिस्फेक्शन मिली? थ्री। अब वो पांच रुपए पे करना चाहेगा क्या इसके?
चीज है पांच की, अगर सामने वाला बोले कि मैं आपको ये चीज तीन रुपए में दे दूंगा तो बंदा कंज्यूम कर लेगा, लेकिन सामने वाला क्या बोल रहा है, प्राइस तो भैया पांच रुपए ही है, तो आप क्या खाओगे इसको? नहीं, आप सिर्फ यहाँ पर क्या कर जाओगे, स्टॉप कर जाओगे। तो अगर ये बंदा प्राइस सेम रखेगा तो हम एडिशनल यूनिट कंज्यूम नहीं करेंगे। अगर इसने प्राइस कम कर दिया, थ्री रुपीज पर आ गया, मुझे कितना प्राइस चाहिए, मिनिमम थ्री रुपीज मुझे प्राइस चाहिए, मैक्सिमम भी कितना, थ्री रुपीज, क्योंकि मुझे सेटिस्फेक्शन कितने की मिल रही है, तीन। और हम क्या मान के चलते हैं कि प्राइस तो हमेशा कांस्टेंट है, प्राइस में चेंज नहीं कर सकते, तो आप चुपचाप से यहाँ पर स्टॉप हो जाओगे, ठीक है। तो यही चीज देखो यहाँ पे लिखी हुई है, as a result consumer will not be prepare to pay the same price for additional unit of a commodity. एक और यूनिट के लिए वो सेम प्राइस पे नहीं करेगा, मतलब थ्री से फोर के पास जाने के लिए वो और सेम प्राइस पे नहीं करेगा कि भैया ये भी पांच का ये भी पांच का, वो बोलेगा भैया ये वाला कितने का दे दो, तीन रुपए में दे दो, ठीक है। बाकी बात करते हैं किसकी, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। देखो क्या लिखा हुआ, substitution effect refers to substituting one commodity in place of other when it becomes relatively cheaper. Substitution कि अगर कॉफी महंगी हो गई तो उसकी जगह हम क्या पियेंगे, चाय, tea, because they are both the perfect substitutes, ठीक है। Substitution effect refers to substituting one commodity in place of other when it becomes relatively cheaper. Coffee महंगी हो गई, चाय सस्ती है, तो हम कॉफी की जगह किसको पी लेंगे, चाय को पी लेंगे। When price of the given commodity falls, जब प्राइस फॉल हो जाएगा, it becomes relatively cheaper as compare to the substitutes. As a result demand for the given commodity rises. तो किसका demand बढ़ गया, चाय का प्राइस, चाय का demand बढ़ गया due to the rise in the price of coffee, demand में चेंज आया ना। चलो इसको क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। इसको क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। जैसे कोक, पेप्सी वगैरह का इसने आपको क्या दे रखा है, एग्जाम्पल दे रखा है। अब बात करते हैं किसकी, इनकम इफेक्ट की। ये तो ये वही है फैक्टर्स जो अभी मैंने आपको जो एक्सप्लेन करे थे। Income effect refers to effect on the demand when real income of the consumer changes due to change in the price of the given commodity. तो demand किस वजह से चेंज होगी, हमारी इनकम के वजह से चेंज होगी। When the price of the given commodity falls, अगर प्राइस किसी कमोडिटी का गिर गया, it increases the purchasing power. अब तुम देखो, तुम मार्केट में मान लो रजिस्टर लेने के लिए जाते हो, वो रजिस्टर पहले आता था फिफ्टी रुपीज का, और तुम्हारे पास जेब में कितने पैसे हैं, सौ रुपए। कितने रजिस्टर परचेज कर सकते हो, दो। अब ये रजिस्टर हो गया मान लो ट्वेंटी रुपीज का, जेब में है तुम्हारे सौ। अब तुम्हारी परचेजिंग पावर कितनी है कि भैया हम कितने रजिस्टर परचेज कर सकते हैं, पांच। तो अगर प्राइस कम हो जाता है किसी कमोडिटी का तो हमारी परचेजिंग पावर क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो अगर किसी कमोडिटी का प्राइस कम होगा तो उससे मेरी परचेजिंग पावर क्या हो जाएगी, बोलो, बढ़ जाएगी, ठीक है। चलो ये तो लिखा हुआ है, देखो, when the price of the commodity falls it's increases the purchasing power of the consumer. अब चीजें सस्ती होगी ना तो मेरी परचेजिंग पावर क्या हो गई, इंक्रीज हो गई।
As a result he can purchase more of the given commodity with the same money income. Same money income से हम ज्यादा कमोडिटी परचेज कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको क्या दे दिया, एग्जाम्पल दे दिया चॉकलेट का। आशा ने चार चॉकलेट परचेज करी at the rate ten each, तो टोटल कितनी पॉकेट मनी चाहिए उसको, फोर्टी रुपीज की खर्चा हो गया पॉकेट मनी से। If price of the chocolate falls to कितने होगी, आठ, और चार चॉकलेट परचेज करी, then the with the same money income Asha can buy, कितनी चॉकलेट्स बाय कर सकती है अब ये, फाइव चॉकलेट्स बाय कर सकते हैं। पहले चार चॉकलेट, अब पांच, अब तो इसकी परचेजिंग पावर क्या होगी, बढ़ गई, अभी अपने दोस्त को भी खिला देगी, ठीक है, एक चॉकलेट। अब बात करते हैं किसकी, एडिशनल कस्टमर्स की। When the price of the commodity falls, many new customers who were not in the position to buy it earlier due to its high price starts purchasing it. इसका मतलब अब देखो ध्यान से सुनो, अभी कौन सा फोन आने वाला, आईफोन फोर्टीन। अब उसके वजह से आईफोन थर्टीन तो क्या हो जाएगा, सस्ता। तो जब थर्टीन आया था तब मैं उसको खरीद नहीं सकता था, अब जैसे ही फोर्टीन आएगा तो थर्टीन क्या हो जाएगा, सस्ता। अब मैं जाऊंगा फटाफट से मार्केट में, फोर्टीन थोड़ी ना खरीद के आऊंगा, मैं क्या खरीद के आऊंगा, थर्टीन। समझे मेरी बात, नहीं समझे? कितना सिंपल था। तो when price of the commodity falls many new customer, अब मैं कभी एप्पल का मान लो उसको मैं कस्टमर नहीं था, लेकिन जैसे ही उसका प्राइस ड्रॉप हुआ मैंने कहा चलो अब एप्पल का मोबाइल खरीद लेते हैं, ठीक है, तो मैं उसका न्यू कस्टमर बन गया। जैसे ही उसका प्राइस क्या हो गया, कम हो गया, ठीक है। तो इसको बेसिकली जो है ना, ये एक स्ट्रैटेजी होती है कंपनी की, सेल्स जनरेट करने की, अपना नया कस्टमर लेकर आने की। अब जो पुराने पुराने जो प्रोडक्ट है आईफोन इलेवन वगैरह, वो पैंतीस पैंतीस हजार रुपए के मिल रहे हैं। अब जो बंदा जिसको आईफोन यूज करना है वो क्या बोलेगा, चल मैं इलेवन ले लेता हूँ, अगर मैं थर्टीन नहीं ले सकता, ट्वेल्व नहीं ले सकता, ठीक है। तो नए कस्टमर्स को वो क्या कर लेते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं। तो when the price of the commodity falls, many new customers who were not in the position to buy it earlier. तो जब थर्टीन आया था तो वो एट्टी थाउजेंड का था, मैं नहीं खरीद सकता था, लेकिन अब वो मिल जाएगा मुझे फिफ्टी फाइव थाउजेंड का दिवाली पर, या पचास हजार रुपए का सब कुछ कर कुरा के। तो अब मैं उसको क्या कर लूंगा, मान लो परचेज कर लूंगा, तीस हजार रुपए बच गए। In addition to the new customers, old consumers of the commodity starts demanding more due to its reduced price. जो पुराने जो हमारे कस्टमर थे, अब वो क्या बोलते हैं, चलो अपने बच्चों को भी दिला देते हैं, अब ये फोन क्या हो गया, सस्ता हो गया। तो जो कस्टमर थे वो तो थे, वो और परचेज कर लेंगे, और जो आज से पहले कस्टमर नहीं थे बिकॉज प्रोडक्ट क्या था, काफी एक्सपेंसिव था, अब वो भी हमारे कस्टमर बन गए, ठीक है, इजी। चलो हम यहाँ पे तो आइसक्रीम फैमिली पैक का एग्जाम्पल दे रखा है, अब ये सुना दूंगा तो फिर तुम्हारा मन कर जाएगा खाने का, तो आईफोन से मैंने सिखा दिया आप लोगों को। अब बात करते हैं किसकी, डिफरेंट यूजेस। किसकी बात कर रहे हैं, different uses. Some commodities like milk, electricity have several uses. अब इलेक्ट्रिसिटी किसके लिए यूज करते हैं, गेम खेलने के लिए, मोबाइल चार्ज करने के लिए, ठीक है। अब ये लैपटॉप वैपटॉप और इलेक्ट्रिसिटी के तो बहुत सारे यूज है ना, एसी चल रहा है, टीवी चल रहा है, पंखे चल रहे हैं, लाइट्स चल रहे हैं। और मिल्क की बात करें, बहुत सारे यूजेस है, ठीक है। तो ये सारे कमोडिटीज के they have several uses, some of which are more important than the others. उसमें से कुछ यूज क्या है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू अदर्स। अब एक बात बताओ, घर में कुछ चल रहा हो या ना चल रहा हो, कोई ऐसी चीज आज के टाइम में जो हमेशा चलती रहनी चाहिए, वो कौन सी चीज है, वो कौन सा ऐसा बॉक्स है जो चलता है?
बोलने की भी जरूरत नहीं है। तो मतलब चाहे खाना मिले या ना मिले, हमें क्या चाहिए? वाईफाई चाहिए। जैसे ये बंद हो जाता है दस मिनट के लिए तो दीपक भैया के पीछे हम पड़ जाते हैं, भैया ये कैसे बंद हो गया दस मिनट के लिए, हमारा कितना जरूरी काम है। अब भैया पूछे कौन सा जरूरी काम है? हमारा इंस्टा, हम कैसे चलाएंगे, कैसे चैटिंग करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाता है कि हम इन चीजों का देखो, इनका मल्टीपल यूजेस है, मिल्क का मल्टीपल यूज है, इलेक्ट्रिसिटी का मल्टीपल यूज है, लेकिन इसको हम सबसे पहले किसके लिए यूटिलाइज करेंगे? नेसेसिटी के लिए, ठीक है। When price of such a good say milk increases, it uses gets restricted to the most important purpose. अब जैसे मार्केट में पहले बहुत पहले अनियन के प्राइसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गए थे, है ना, अनियन के प्राइसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हुए थे। पहले घर में आते थे टू केजीज अनियन आते थे, खाने में भी डालते थे, काट के भी खाते थे। जैसे ये प्राइसेस महंगे हो गए उसके बाद बोलो क्या हुआ कि जो सब्जी में डल गया डल गया, काट के तो नहीं मिलेगा प्लेट के अंदर, क्योंकि ये क्या हो गया, महंगा हो गया। तो जो मेन इंपॉर्टेंट यूज है सब्जी के अंदर क्या देना था, टेस्ट, तो टेस्ट देने के लिए तो जरूरी थी, तो उस टाइम तो हम डाल देंगे। लेकिन आप अगर बोलोगे कि साइड में सैलेड में काट के दे दो, तो बेटा नहीं, नहीं मिलेगा, सैलेड में नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो अब जैसे वाटर है, वाटर वाटर के बहुत सारे पर्पसेज है। मान लो जिस दिन पानी नहीं आता दिल्ली के अंदर, तो बहुत कॉमन है गर्मियों में क्या हो जाता है, पानी छूट जाता है। अब तुम सोचो उस टाइम तुम पानी को पीना है तो पियोगे ना, अब तुमको बोलना है कि नहा लो, पानी नहीं है घर के अंदर, मतलब थोड़ा सा लिमिटेड वाटर है, तो क्या करोगे उसको? पहले नहा लोगे कि पहले पीने के लिए यूटिलाइज करोगे? पीने के लिए है, नहाएंगे नहीं, नहाओगे थोड़ी ना, किसके लिए यूटिलाइज करोगे ना। हाँ उस दिन तो नहाते ही नहीं है ना, फिर जिस दिन पानी नहीं आया उस दिन तो बेसिकली और दूसरा पर्पस नहीं हो सकता, उस दिन घर पे पोछे भी थोड़ी ना लगते हैं। उस दिन क्या होता है ना तो नहाते हैं ना पोछे लगते हैं, सिर्फ क्या बोलते हैं कि जो पानी जो बाकी जो अदर नेसेसिटीज है नेचर कॉल वो भी करनी पड़ेगी, है ना, और बाकी क्या करना पड़ेगा, पानी वानी भी पीना पड़ेगा, ठीक है। तो आप उसको किस चीज के लिए यूज करोगे, इंपॉर्टेंट पर्पस के लिए। And demand for less important uses like cheese butter gets reduced. तो ये सारी जो चीजें हैं, जो मिल्क से क्या बनता है, चीज मिलता है, बटर मिलता है, ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, रिड्यूस्ड हो जाएंगी। दूध से किस क्या बनाएंगे, चाय बनाएंगे, या फिर बच्चों को बॉर्नविटा वाला दूध दे देंगे। However, when the price of such a commodity decreases, जब प्राइस जब क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, the commodity is put to all its uses when whether important or not. अब तुम सोचो ये बहुत ज्यादा सस्ता हो गया, बिजली बहुत ज्यादा सस्ती हो गई, या हमारा मान लो चीज कोई भी चीज है वो बहुत ज्यादा सस्ती हो गया, हम क्या करेंगे उसको बहुत सारे मल्टीपर्पज के लिए उसको क्या करने लगे हैं, यूज करने लग जाएंगे। पानी है नॉर्मली जब आता रहता है तो वेस्ट भी करते रहते हैं इधर उधर, सुबह गली भी गीली करे आते हैं हम, बाइक पर स्कूटर पर भी बहुत अननेसेसरी पानी डाल देते हैं जिस दिन आ रहा होता है, जिस दिन नहीं आ रहा होता उस दिन तो हम अपने ऊपर भी पानी डालते हैं। चलो यही चीज बता रखी है। तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनके बहुत सारे ऑल्टरनेटिव यूजेस हैं। अगर वो अबेंडेंस में है तो सारी चीजें आप कर सकते हो, लेकिन अगर उसकी स्केर्सिटी है, कम हो गया, तो उसको किस चीज के लिए यूटिलाइज करोगे, which is the most important purpose जिसके लिए आपको उसको यूज करना चाहिए, ठीक है। चलो।
सॉरी, तो ये क्या थे? गिफन गुड्स थे। गिफन गुड्स मतलब exceptions to law of demand का मतलब क्या होता है? Law of demand क्या बोलता है? There exist inverse relationship between the price and the quantity demanded. और एक्सेप्शंस मतलब जहां पे ये लॉ काम नहीं करेगा। तो कहां पर काम नहीं करेगा? तो पहला क्या है? गिफन गुड्स। तो गिफन गुड्स के अंदर ये वाला लॉ काम नहीं करेगा, ठीक है। अब गिफन गुड्स में क्या कर रहा है? These are the special kind of inferior goods on which the consumer spends a large amount of his income. कैसे गुड्स है ये? नॉर्मल के इंफीरियर, इंफीरियर गुड्स, और इनके ऊपर हम काफी बड़ा अमाउंट खर्च करते हैं। And this demand rises with the increase in the price. अब देखो demand बढ़ रही है with the increase in price. वैसे क्या होता है कि अगर, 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 अगर प्राइस इंक्रीज होता है तो demand क्या होती है? कम होती है, ये होता है ना प्रिंसिपल। लेकिन अभी इसके अंदर क्या लग रहा है कि प्राइस बढ़ेगी तो demand बढ़ेगी। For example, in our country it is often seen that when the price of the coarse cereals like jowar and bajra falls, consumer have a tendency to spend less on them. तो अगर इनकी क्या हो जाती है, when the price, when the price fall कर जाता है किसका, ज्वार और बाजरा का, तो लोग बाग इसकी demand क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। तो प्राइस अगर कम हो गया तो demand भी इन्होंने क्या कर दी, कम कर दी लोगों ने। Over to superior cereals like wheat and rice. अब ज्वार और बाजरा का सुन रखा है ना, बाजरे की भी रोटी खाई है कभी? नहीं खाई। बाजरे की रोटी खाई है नहीं खाई? किसके साथ? गार्लिक चटनी खाई है ना। वहां पे वो जाते हैं कहाँ पर, वो कौन सी जगह है, सोनीपत के आगे, हाँ वो है।
अरे मुरथल से आगे क्या पड़ जाता है? अब पानीपत छोड़, वो जगह का नाम होता है ना जहाँ पे वो राजस्थानी खाना वाना मिलता है, तो वहां पर होता है कि बाजरे की रोटी, और वो खिलाते हैं, उसको सर्व करते हैं गार्लिक की चटनी के साथ या फिर रायते के साथ। तो अब वहां पर क्या होता है कि जैसे मान लो लोगों की टेंडेंसी क्या है, हाँ चौकीदार नहीं, चौकीदार नहीं, तो प्राइस अगर कम हो जाता है तो उसकी demand क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं, किसकी, ज्वार एंड बाजरा की। और वैसे अगर हम बोले तो हम ऐसा बोलते हैं ना कि जो हमारा जो नॉर्मल आटा हम जो खाते हैं उसमें ग्लूटन होता है, और इनके अंदर ग्लूटन वगैरह नहीं होता ज्वार बाजरा के अंदर। तो आजकल तो लोग बाग लाइफस्टाइल के लिए भी जिनके पास थोड़े ज्यादा पैसे हैं वो भी इसको थोड़ा सा ज्यादा इंटेक करते हैं, जस्ट बिकॉज के थोड़ा सिस्टम हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रहता है, है ना, क्योंकि इसमें ग्लूटन नहीं होता as compare to the flour जो हम खा रहे हैं। तो this phenomenon popularly known as the Giffen paradox was first observed by, किसने करा था, सर रॉबर्ट गिफन। अब पता है ये वाला टॉपिक इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा क्वेश्चन नहीं बनेगा, पता नहीं तेरी टीचर ने क्यों करवाया, but it is not asked in the examination. तो गिफन गुड्स ऐसे गुड्स है जिसके ऊपर law of demand नहीं लगेगा। इसमें क्या देखा जाता है कि अगर लोगों का demand बढ़ रही है तो उसका प्राइस भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं किसका, स्टेटस सिंबल गुड्स और द गुड्स ऑफ ऑस्टेंटेशन। कुछ ऐसे गुड्स है जिसकी स्टेटस सिंबल है। अब जैसे मान लो आईफोन, एप्पल के प्रोडक्ट्स, प्राइस तो बहुत ज्यादा है, तो उस हिसाब से उसकी demand तो कम होनी चाहिए, लेकिन देखा ये जा रहा है कि हर साल इन गुड्स की demand क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, कंपनी और बड़ी पे बड़ी होती जा रही है। The exceptions relates to certain prestige goods which are a status symbol, जैसे diamonds, golds, antique paintings abroad due to the prestige they confer upon the possessor. तो कुछ ऐसी महंगी महंगी पेंटिंग्स होती है, सौ करोड़ रुपए की, दो सौ करोड़ रुपए की पेंटिंग्स होती है। अब इतनी महंगी पेंटिंग है, जाहिर सी बात है किसी को नहीं खरीदना चाहिए, लेकिन फिर भी बिक जाती है। Such goods are demanded because their prices are very high. क्यों demand करते हैं? क्योंकि इनके प्राइस ज्यादा है। If their prices falls they will no longer be considered as a status symbol. अब तुम सोचो कोई अगर कोई महंगी कंपनी का कोई प्रोडक्ट है, अब जैसे मान लो एप्पल कंपनी का कोई प्रोडक्ट है, वो एम आई के प्राइसेस पे बिकने लग जाए सात हजार आठ हजार, लोगों की वैल्यू खत्म नहीं हो जाएगी उस प्रोडक्ट की। वो बोलेगा उसके पास भी है, उसके पास भी है, उसके पास भी है। रिक्शे वाला बंदा भी गाना चला के घूमेगा मस्त एप्पल आईफोन के ऊपर, <laughs> ठीक है। एंड देयर demand, उसकी demand फिर क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि उसने अपना जो सिंबल जो था ना, स्टेटस सिंबल, वो क्या कर दिया, लूज कर दिया। अब बात करते हैं नेक्स्ट, फियर ऑफ शॉर्टेज। किसकी? फियर ऑफ शॉर्टेज। हमें लग रहा है आगे वाले टाइम में इस चीज की क्या हो जाएगी, स्केर्सिटी हो जाएगी, ये चीज आगे मिलेगी नहीं, आज ही हम इसको क्या कर लेंगे, demand कर लेंगे, फर्क नहीं पड़ता कि आज उसका प्राइस कितना है कितना नहीं। If the consumer expect expect a shortage और scarcity of a particular commodity in the near future, हमें लग रहा है कि आने वाले समय के अंदर ये चीज क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। जैसे मान लो जब लॉकडाउन लगने वाला था, तो लॉकडाउन जब लगने वाला था तो जैसे उनको पता था कि दो तीन महीने का लॉकडाउन होएगा, बीस बाईस दिन, पच्चीस दिन, दो महीने बंद करने को बोला था, तो ग्रोसरी स्टोर्स पे क्या हो गई थी, लाइन लग गई थी। चीजें चाहे वो महंगी बेच रहे थे, कर रहे थे, लेकिन फिर भी हम लोग क्या कर रहे थे, भरे जा रहे थे, भरे जा रहे थे, क्योंकि हमें क्या लग रहा था आगे चल के इनकी क्या होने वाली है शॉर्टेजेस, क्योंकि कंपनी में प्रोडक्शन होगी नहीं।
और पता नहीं ये लॉकडाउन कितना लंबा चले जाए, क्या हो जाए, तो हमने इसकी क्या करी थी, हमें पता है इस चीजों की क्या हो गई थी, स्केर्सिटी। और धीरे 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 फिर तुमने देखा था मस्टर्ड ऑयल के जो प्राइसेस बढ़ने स्टार्ट हुए 2020 के बाद, सरसों का तेल, नॉर्मल जितने भी ऑयल्स है, रिफाइंड ऑयल्स वगैरह, सबके प्राइसेस बढ़े थे। क्यों? क्योंकि स्केर्सिटी हो गई थी मार्केट के अंदर। If the consumer spend a shortage of a shortage or scarcity of a particular commodity in the near future, they would start buying more and more of the commodity in the current period, even if their prices are rising. तो चाहे प्राइस बढ़ते रहे, हम आज इसको क्या करते जाएंगे, खरीदते जाएंगे। The consumer demand more due to the fear of further rise in the prices. किसी भी चीज की जब शॉर्टेज होने लग जाती है ना, उसका प्राइस आगे चल के और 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 क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है। तो वो सोचे कि आज ही मैं उसको क्या कर लेता हूँ, सारा का सारा खरीद लेता हूँ। For example during emergencies like war, लड़ाई होने वाली है, जैसे यूक्रेन वर्सेस रशिया हुआ, यूक्रेन और रशिया वालों ने क्या करके रख लिया होगा, यूक्रेन वालों में जिसके ऊपर वॉर छिड़ी थी यूक्रेन, उन्होंने क्या करके रख लिया होगा, सारा स्टॉक वगैरह इन्वेंट्री अपनी भर ली होगी। Consumers demand goods even at a high price due to the fear of shortage and general insecurity. Insecurity है, ठीक है, तो हाई प्राइसेस में भी उन्होंने क्या करा, demand करा। ओके, इग्नोरेंस, किसकी? Ignorance. Consumer may buy more of a commodity at a high price when they are ignorant of the prevailing prices. तुम लोग मार्केट में तुम लोग गए, मम्मी ने बोला जा बेटा दो किलो आलू ले, तो डॉल को भेजा एक बार कि जा डॉल दो किलो एक बार आलू लेकर आइए थोड़ा सा, तो मजे मजे चले गई। भैया ने बोला बेटा सौ रुपए के दो किलो आलू, मैडम ले आई फटाफट से दो किलो आलू। फिर मम्मी ने क्या बोला, बेटा कितने के? मम्मी सौ का जो नोट दिया था वो तो सौ रुपए लग गए, और जबकि आलू चल रहे थे थर्टी रुपीज पर के जी, आने थे सिक्सटी रुपीज के, मैडम कितने देकर आई, हंड्रेड रुपीज। क्योंकि हमें प्राइसेस का पता थोड़ी ना था, या तो मम्मा आप बता के भेजते कि मार्केट में ये प्राइस चल रहा है, तो मैं भैया को बोलती भैया ये प्राइस चल रहा है, आप मेरे से क्यों, because of ignorance. Consumer may buy more of the commodity at a high price when they are ignorant of the prevailing prices, जब बेचारे बच्चों को पता ही नहीं है क्या प्राइस चल रहा है ना। फैशन रिलेटेड गुड्स, अब भैया फैशन है तो हम प्राइस तो नहीं देखेंगे क्योंकि आज का क्या है, फैशन है, ठीक है। Goods related to fashion do not follow the law of demand, ठीक है, and the demand increases with the rise in the prices. जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा और demand बढ़ती रहती है फैशनेबल गुड्स की, है ना। नेसेसिटीज ऑफ लाइफ, जो लाइफ के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। मान लो एक डॉक्टर ने एक बंदे को सीरियस हार्ट में इंजरी थी, क्या थी, मेडिकल इश्यूज था, हार्ट में प्रॉब्लम थी, डॉक्टर ने एक दवाई लिख के दी और वो एक जो गोली जो थी वो वन थाउजेंड रुपीज की थी। एक गोली कितने की थी, एक हजार रुपए की एक गोली थी, और दिन में दो गोलियां खानी थी। और डॉक्टर को मतलब जो पेशेंट है वो डॉक्टर को ये थोड़ी ना बोलेगा डॉक्टर साहब सही सही लगा लो, एक गोली खा लेता हूँ है हजार रुपए में, ठीक है, क्योंकि प्राइस ज्यादा है तो demand थोड़ी सी कम करो ना डॉक्टर साहब, एक खाने दो मेरे को। और डॉक्टर कहेगा पागल है, ठीक हो जाएगा, दो गोली, एक सुबह खानी है एक शाम खानी है, ऐसे क्यों बोल रहा है कि सर महंगी है तो मैं नहीं खाऊंगा, समझे मेरी बात, नहीं समझा, ठीक है। अब सॉल्ट की बात करें, सॉल्ट अगर कल को नमक महंगा हो गया, सब्जी में डालना तो पड़ेगा, सो स्वाद ही नहीं आएगा। स्वाद किससे आता है, सारा सॉल्ट से आता है।
Change in the weather. With change in the season weather, demand for certain commodities also changes irrespective of the change in the prices. For example, demand for umbrellas in the rainy seasons even when increase in the price. अब प्राइस अगर चाहे ज्यादा होता है रेनी सीजन के अंदर अम्ब्रेलास का, लेकिन फिर भी हमें गीला तो नहीं होना ना, धुलाई तो उससे भी महँगी है, फिर कपड़े जाके धोने करने ये सुखाने वो और ज्यादा बर्डन है, तो अम्ब्रेला खरीद लो चाहे प्राइस ज्यादा है, ठीक है। अब किसी का गर्मियों में एसी खराब हो गया, ठीक है, भगवान ना करे, चल रहा है अभी, किसी का एसी खराब हो गया तो क्या गर्मी में नहीं लेंगे? लेना तो पड़ेगा, चाहे प्राइस ज्यादा हो। सर्दियों में थोड़ा सा प्राइस कम हो जाता है, लेकिन फिर भी लेना तो पड़ेगा ही। चलो ये सब पढ़ाया मैंने आपको। चलो कौन कौन से फैक्टर्स थे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। चलो चलो, movement along the demand curve. अब demand कर्व की मूवमेंट के अंदर ना क्या आते हैं, मूवमेंट की अगर हम बात करेंगे देखो तो demand कर्व के अंदर दो मूवमेंट होती है, एक तो होती है डाउनवर्ड मूवमेंट। देखो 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 demand कर्व है तो उसके अगर नीचे जाओगे तो कौन सी मूवमेंट है, डाउनवर्ड मूवमेंट, और अगर इसके ऊपर जाओगे तो कौन सी मूवमेंट है, अपवर्ड मूवमेंट। इसको क्या बोलेंगे, upward movement along the demand curve, और ये क्या है, डाउनवर्ड मूवमेंट, ठीक है। तो जो डाउनवर्ड मूवमेंट है ना, डाउनवर्ड मूवमेंट, ये जो डाउनवर्ड मूवमेंट है इसको पता है क्या बोलते हैं, एक्सपेंशन ऑफ demand कर्व। क्या बोलते हैं इसको, expansion of demand curve. Demand curve देख रहे हो तुम, धीरे धीरे इसके बीच में जो स्पेस है वो क्या होती जा रही है, चौड़ी, और ऊपर से तुम देखोगे तो ये क्या होता जा रहा है, कम। इसको क्या बोलते हैं, ऊपर अपवर्ड मूवमेंट को क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand कर्व। क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand कर्व। तो ध्यान से देखो यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनवर्ड मूवमेंट को आप क्या बोलोगे, एक्सपेंशन इन demand. अरे तुम सोचो ना, ये भी देखो जैसे जैसे नीचे आ रहा है क्या demand बढ़ती जा रही है, क्या demand आगे पे आगे आगे पे आगे, इसको क्या बोलेंगे, एक्सपेंशन ऑफ demand. और ऊपर अगर तुम ऊपर की तरफ जाओगे तो demand कम होती जा रही है, उसको क्या बोलोगे, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand, है ना। तो डाउनवर्ड मूवमेंट को क्या बोलोगे, expansion in demand, upward movement को क्या बोलोगे, कॉन्ट्रैक्शन इन demand. ये बात क्लियर हो गई। तो डाउनवर्ड मूवमेंट और अपवर्ड मूवमेंट और एक्सपेंशन ऑफ demand किसकी वजह से होता है, प्राइस की वजह से, और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand भी किसकी वजह से होता है, प्राइस की वजह से। तो अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट जो है उसके पीछे कौन रिस्पॉन्सिबल है, प्राइस। बाकी सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल नहीं है। कौन रिस्पॉन्सिबल है, प्राइस रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, हम एक्सपेंशन इन demand की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, expansion in demand. Expansion in demand की हम बात करें तो demand बढ़ रही है तो प्राइस क्या हो रहा होगा, कम। demand अगर बढ़ रही है तो प्राइस क्या हो रहा होगा, कम। तो expansion in demand refers to the rise in price की वजह से है, तो वर्ड कौन सा आ रहा है, quantity demanded due to fall in the price of the commodity. Other factors constant, बाकी सारे फैक्टर्स कौन से हैं, कांस्टेंट। पांच फैक्टर्स हमने पढ़े थे, तो सिर्फ प्राइस के अंदर चेंज आएगा तो उसको क्या बोलेंगे, एक्सपेंशन इन demand. अब से प्राइस की वजह से चेंज आ रहा है तो उसको क्या बोल रहे हैं, क्वांटिटी डिमांडेड, ठीक है, ओके।
It leads to downward movement along the same demand curve. तो सेम demand कर्व के, के साथ साथ, मतलब सेम demand कर्व मतलब यही demand कर्व के साथ साथ आप क्या हो रहे हो, नीचे पे नीचे नीचे पे नीचे आते जा रहे हो। इसको क्या बोलोगे, एक्सपेंशन ऑफ demand. ठीक है, it is also known as extension of demand और इंक्रीज इन क्वांटिटी डिमांडेड। और क्या क्या बोला जाता है इसको, एक्सटेंशन इन demand और इंक्रीज इन क्वांटिटी डिमांडेड। फिर बात करते हैं किसकी, कॉन्ट्रैक्शन इन demand. किसकी बात करेंगे, कॉन्ट्रैक्शन इन demand. की demand क्या होती जा रही है, धीरे धीरे कम होती जा रही है। कॉन्ट्रैक्शन इन demand किस वजह से कम होती जा रही है demand, क्योंकि प्राइस बढ़ता जा रहा है। तो fall in the quantity demanded due to rise in the price of the commodity, other factors remaining constant. Simple. इसको क्या बोलेंगे, डिक्रीज इन क्वांटिटी डिमांडेड। इसको बोलेंगे अपवर्ड मूवमेंट होती है along the same demand curve. तो इस demand कर्व के साथ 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 आप ऊपर जाते जा रहे हो तो demand कम होती जा रही है। demand क्यों कम होती जा रही है, क्योंकि प्राइस बढ़ता जा रहा है। ठीक है, और वर्ड क्या आएगा, क्वांटिटी डिमांडेड। इतनी सी बात समझे। अब होएगा शिफ्ट इन demand कर्व। अब क्या होएगा, shift in the demand curve. Shift का मतलब क्या होता है, देखो पहले एक demand कर्व ये बना था, इसको बोला हमने डी वन। कौन सा demand कर्व, डी वन। अब इसकी अगर राइटवर्ड शिफ्ट होगी, demand जब भी बढ़ती है तो demand कर्व कहाँ पे शिफ्ट हो जाता है, राइटवर्ड शिफ्ट हो जाता है। तो नया demand कर्व बना कौन सा, डी टू। कौन सा demand कर्व बना, डी टू। तो डी टू कर्व क्या है, it is shift in the demand curve. तो डी वन की जो है शिफ्ट हो गई किस तरफ, राइटवर्ड शिफ्ट हो गई। कौन सी शिफ्ट हो गई, राइटवर्ड शिफ्ट हो गई due to increase in demand. तो यहाँ पे प्राइस की वजह से नहीं होएगा, बाकी सारे जो फैक्टर्स हैं उनके वजह से जो चेंज जो होगा, अगर बाकी सारे फैक्टर्स की वजह से प्राइस बढ़ती है, सुनो मेरे बात ध्यान से, पांच फैक्टर्स हमने पढ़े, अगर प्राइस के वजह से क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज आता है, किसमें चेंज आता है, क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज आता है, तो उसमें या तो एक्सपेंशन ऑफ demand होती है या फिर कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand होती है। और बाकी अगर हम बात करें other factors other than prices, तो अदर देन प्राइजेस जो भी फैक्टर्स थे, related goods, income of the consumer, tastes and preferences, expectation of rise in the future prices, इन सारे फैक्टर्स के अंदर अगर चेंज आता है तो क्या होता है, शिफ्ट इन demand कर्व। क्या होता है, शिफ्ट इन demand कर्व। और शिफ्ट कैसा हो सकता है, राइटवर्ड शिफ्ट भी हो सकता है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट भी हो सकता है। तो राइटवर्ड शिफ्ट जैसे मैंने आपको बना के दिखाया, ये क्या है, राइटवर्ड शिफ्ट। और यहाँ पर अगर बन गया तो ये क्या है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट। राइटवर्ड शिफ्ट क्या बताता है कि demand बढ़ गई, लेफ्टवर्ड शिफ्ट क्या दिखाता है कि demand कम हो गई। ठीक है, बोलो समझे नहीं समझे? तो change in one of the one of other factors shift the demand curve. तो change in one of the other factors other than prices, other than prices. ठीक है, when the demand of the commodity changes due to change in any factors other than the own price, तो प्राइस के अलावा किसी दूसरे फैक्टर्स के वजह से demand में चेंज आता है तो उसको उसमें क्या हो जाता है, shift of the demand curve हो जाता है। It is known as change in the demand. Various reasons for shift in demand curve. अब देखो कौन कौन से रीजंस है demand कर्व में चेंज होने की वजह से। अब ध्यान से देखना, change in the price of substitute goods, अगर प्राइस सब्स्टिट्यूट गुड के प्राइस में चेंज आ गया, या फिर प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में चेंज आ गया, income of the consumer change आया, टेस्ट प्रेफरेंसेस में चेंज आया, expectation of change in the future. और बाकी ये कौन सी आ गई, मार्केट वाली आ गई। तीन हमने मार्केट की पढ़ी थी, पॉपुलेशन में चेंज आ गया, डिस्ट्रीब्यूशन एंड मनी में चेंज आ गया, सीजन और वेदर के अंदर चेंज आ गया। ये क्या था, मार्केट के फैक्टर्स जो कि इफेक्ट करेंगे demand को। ये तीन फैक्टर्स भी मैंने आप लोगों को समझाए थे, ठीक है। तो ये एक demand कर्व था आपका, प्राइमरी demand कर्व। ये क्या हो गया, शिफ्ट हो गया, डी वन की तरफ चला गया। अगर demand इंक्रीज होगी तो राइटवर्ड शिफ्ट होगा, demand डिक्रीज होगी तो लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगा। ये दिमाग में डाल लो। तो राइटवर्ड शिफ्ट की किस वजह से होगा, इंक्रीज इन demand की वजह से। लेफ्टवर्ड शिफ्ट किस वजह से होगा, डिक्रीज इन demand की वजह से होगा, ठीक है। हाँ जी।